तो आज फिर से नेक्स्ट जो लेक्चर है पैकिंग और फार्मासिटिकल का वो कंटीन्यू करेंगे जादा टाइम ना घराब करते हुए कंटीन्यू करते हैं इसमें डिजारेपल फीचर्स आफ दा कंटेनर जो कि लास्ट मेने आपको टॉपय कवर किया था उसके अंदर मैंने आपको जो लास्ट हडिध कवर कि थी थी धा टाइप请 में पैकिंग मैटीयल है जो यो कैसी चीज के ओफर स्टेंट करते हैं कि वह डिपांट करता था इसमें अपर तो आज जो नेक्स्ट टॉपिक में आपके साथ डिसकस करूगी तो चलिए जो हम जब कंटेनर सेलेक्ट करते हैं तो उस कंटेनर के क्या-क्या डिसारेबल फिचर्स होने चाहिए क्या-क्या में प्रॉपटीज होने चाहिए कि हम उसको सलेक्ट कर सकें या उसके अंदर हमें कौन-कौन से में पॉइंट्स हैं जो कंसेडर करने चाहिए तो इन पॉइंट्स में वैसे तो इसमें बहुत सारे पॉइंट्स है अगर में लिस्ट बनाने लगू तो बहुत लंब कुछ एक चीज अध्यान में रखनी चाहिए जैसे कि अगर कंटेनर है आपका उसका सर्फेस है वो क्लीन होना जाहिए वो जो कंटेनर है आपका दिर्चुडविता नॉन रेक्टिव जो आपकी डोसिज फोम है उसके साथ नॉन रेक्टिव होनी चाहिए कि किसी भी तरह की को आपकी चाहिए सब कुछ क्लीर होना चाहिए अगर आप इस कंटेनर को एक जगा से दूसरी जगा तक ट्रांसपोर्ट कर रहे हो तो उस कंटेनर के च्रेंथ चाहिए वो उसको ट्रांसपोर्टेशन के टाइम पे जो इसको शोक लगता है उस शोक अब्सॉर्बिंग मेटिर अगर हम कोई हीटिंग मैथर यूज़ कर रहे हैं तो वह उस हीट को टॉलरेट करना है कि उसमें स्ट्रेंथ होनी चाहिए इस तरह से बहुत सारी पॉइंट है अगर हम इनको कंसीडर कर सकें स्ट्रेंगर bisa पॉइंगे आए बैंने हम इसको बैटर है कि इसके क्लासिस के हसाब से सब्सक्राइब करेंगे तो DESIRATAL Features में इस में 1st क्लासिकल है यह ति तप फिजिकल प्रोपेटीज कि कौन कउन सी फिजिकल फिजिकल प्रोपरटीज है कंटेनर की विच उड़ी दा कंसीडर्ड फिजिकल प्रोपरटीज सिकेंड वन इस था मेकैनिकल प्रोपरटीज थर्ड वन इस था फिजिकल रियक्टिविटी या केमिकल प्रोपरटीज भी एक्सक्ति वाँ इसको फूर्थ वन इस था पाइलोजिकल प्रोपरटीज एंड फिफ्थ इस था एकनॉमिकल विल तो ये पांच फेक्टर्स हैं जो हमें कंसीडर करने चाहिए द्यूरी दा सेलेक्शिन ओफ अ कंटेनर की ओवर कौन से इसमें डिसारेडल फिचर्स होनी चाहिए वन बाइवन इसमें हम डिस्क्स करते हैं सबसे पहले हैं फिजिकल प्रोपरटीज अब फिजिकल प्रोपरटीज की हम बात करें फिजिकल प्रोपरटी जब हम डिसक्स करेंगे तो बाकी चाहर को इसको साइट पर रख दीजिए तो इसमें पोइंट्स अपने आप आपके दिमाग में आएंगे देखें फिजिकल प्रोपरटीज में हम क्या क्या प्रोपरटीज कर सकते हैं फर्स्ट दा कंटेनर शुड बी गुट लोकिंग जो कोई भी देखिए अगर हम कोई भी चीज है कोई भी सब्सक्राइब के बाद नहीं करते किसी और भी चीज के लिए कोई भी चीज अगर आप मार्केट से खरेगने जाओगे तो सबसे पहले में उसकी अप्यारेंस देखत क्लास और या क्कोई प्लासटीक कंटेनर में है या कुई भी कंटेनर में कंटेनर है रजाहए कोई सपय्स अगर प्लकुली होणा चाहिए जिससे सपोज अगर हम injectables में peripheral preparations के अंदर transparent glass containers यूज करते हैं या जो हमारे eye preparations है या ear preparations है उनके अंदर हम जो containers यूज करते हैं तो वो transparent containers यूज करने का क्या purpose है अगर किसी भी तरह की कोई contamination है कोई particulate matter है तो वो particulate matter हमें उसके अंदर visible हो सके ताकि हम उस preparation को ना यूज कर सकें तो उसलब से पहले है उसकी appearance से की factor है कि जो container है आपका container का जो color है container ऐसा container नहीं होना चाहिए कि जिससे उस container का color छूटता हो ऐसा container नहीं होना चाहिए जिसके अंदर जिससे plastic है plastic के अंदर एक plastic की smell लाती है प्लास्टिक का एक बड़ा जीब सा order आता है कि वह plastic का order आपकी medicine के साथ रियक्ट ना करें या उसके कारण आपके जो medicine के साथ आपका तेस्ट चेंज ना हो तो इसमें बाकी चीज़े आ जाएंगी color, order and taste तो यह चीज़ें जो है आपकी medicine को effect नहीं करनी चाहिए यह चीज़ें हमारे container की हमें ध्यान में रिखनी चाहिए इसमें रेगुलर सर्फेस होना चाहिए, स्मूथ सर्फेस होना चाहिए इसका जो color, order या टेस्ट केसी भी तरह से हमारे जो dosage form है हमारे dosage form के color, order या टेस्ट को effect नहीं करनी चाहिए second one is mechanical properties, mechanical properties and these are related to the strength of the container strength of the container, strength का क्या करता है, कि जैसे अगर suppose container को हम एक जगा से दूसरे जगा ट्रांस्पोर्ट करते हैं, अब जैसे suppose run back से से कोई medicine भनके आ रही है तो वो पूरे all over India में supply होती है, all over India में क्या इवन बाहर भी supply होती होगी, तो shipping के time, transport के time जो आपका container है, उसकी packing इस तरह से होनी चाहिए कि वो container आपका टूटे नहीं, कि जैसे suppose अगर कोई glass container है glass भी होते है, plastic container भी होते है, brushless container भी होते है सभी तरह के होते हैं, तो वो जो आपका container है, उसके कारण किसी भी तरह का कोई harm ना हो, किसी भी तरह की कोई breakage ना हो, इतना वो strength इतना वो powerful होना चाहिए, तो दूसरे बात है अगर हम strength की कहाँ जुरूत पड़ती है, अगर कैसे कुछ ही medicines होती है, कि जिनको हम packing के time जो containers है, वो containers हमेशा sterilize use करते हैं, specially in the case of VNT preparations या parental preparations, तो उनके अंदर जो containers है, वो भी proper sterile containers होने चाहिए, free from the microorganism, तो sterilization के लिए, जो हम methods use करते है, hot air oven method या moist heat method यही use करते हैं, तो जो container है उस hot air oven method के अंदर हम 160 degree Celsius तब temperature use करते हैं, जो container या उसके इतना powerful होना चाहिए, कि वो इतना temperature टोलेट कर सके, तो it must have the strength for transportation and transportation, it must have the strength for transportation and resistant to heat oil, heat के लिए resistant होना चाहिए, तीसरा इसके इतर है chemical reactivity chemical reactivity से point clear है कि जो container है हमारा वो chemically reactive नहीं होना चाहिए container और closer देके दो चीज़े यूज करते हैं, container जिसमें medicine डाली है और closer जिसको हमने उपर से seal करने के लिए use किया है, तो यह जो दोनो चीज़ें हैं, यह हमारी medicine के साथ किसी भी अंगल से reactive नहीं होनी चाहिए क्योंकि यह अगर हमारी dosage foam के साथ reactive होंगी तो इसके करन हमारी dosage foam की stability जो है वो effect होगी dosage foam हमारी instable हो सकती है, यह कई बार chemical reaction की वज़े से क्या होता है कि कोई ऐसा product बन जाता है जिसके वज़े से it may be harmful to our body, it may be poisonous to our body, तो it should be non reactive, it should be non reactive to our dosage foam. It should be non reactive to the dosage foam or to the medicine, to the product, product use कर लेते हैं Next is the biological properties, biological properties में क्या है, biological properties का मतलब है किसी भी तरह की microbial contamination, किसी भी तरह की bacterial contamination यह viral contamination हमारे product को container के थूर नहीं होनी चाहिए जो भी containers है जितनी भी medicines या pharmaceutical dosage forms pack के जाती है उनके अंदर packaging के से पहले वो जो सारे containers है they must also be sterilized by the different methods तो यह चीज़ ध्रान में रखने चाहिए कि जो भी हम इसमें containers use कर रहे है that containers should not be the media for any type of microbial contamination or the viral or the bacterial contamination to the product क्योंकि अगर container में ही already contamination होगी container में ही already microbes होगे तो इसके विज़े से हमारी preparation खराब होगी होगी अकेली product को यह dosage form को यह medicine को sterilize करने से कुछ नहीं होगा इसके लिए जो भी हम उसमें containers use कर रहे है वह containers भी हमारे free from any type of microbial contamination होने चाहिए they should be the free from microbial contamination कि अंद गुএ दिए करफ दो इसे लिए G Board possible वी से अगर जो मैडिसंस और हैं जिस तरह से हमारी लाइफ की नीड है रोटी कपड़ा और नकान उसी तरह से जो मैडिसंस है मैडिसंस भी हमारी लाइफ के लिए एक बेसिक डीड है तो बहुत से जो हमारी इंडिया की 70% population है या आप 80 भी कह सकते हैं कि वो ऐसे है कि that is the hand to mouth तो अगर मैडिसंस हम चाहते हैं कि शुट भी healthy country तो इसमें economical value भी एक बहुत main point है that should also be considered क्योंकि अगर packaging material ही इतना महंगा होगा तो obviously जो आपकी medicine है that will also be very costly medicine की cost भी उसी तरह से बढ़ जाएगी कई आप में देखा होगा जैसे जो market में product आते हैं अगर हम cosmetics की बात करें cosmetics में तरह के tosage forms ही है वो just आपकी non-medical value है उसकी कोई medical value नहीं होती बहुत सी cosmetics की होती भी है बहुत से cosmetics की नहीं होती तो जो cosmetics के products हैं आपने different companies के cosmetics के products देखे होगे जिसे males के भी आते हैं या females के भी आते हैं तो उसमें जो बहुत branded companies हैं branded companies के देखो कि उसके अदर उनकी packaging इतनी इच्छी होती है और लेकिर उनके अदर जो product की quantity है बहुत कम quantity होती है तो सिरफ packaging की cost है तो लेकिन हर जो every person, every normal जो person है, normal class पर जो person होता है that he is not able to pay that much value और जो medicines है, cosmetics can be avoided but medicines cannot be avoided because it is the basic need of our life तो यह चीज़ रहान भी रहने पड़ेगे कि जो भी हम container select कर रहे हैं कि they should also have the economical value they must also be the cheap and their cost should be the so genuine कि जो हमारी dosage हों है या जो हमारी medicines है it should not be so much of costly, तो their cost it should must be the genuine cost और they must be the cheap cost-wise तो यह 5 factors है, जो हमें we should consider during the selection of the container और these are the desirable features, the physical properties, physical properties में appearance कि आपका जो container है वो दिखने में कैसा है उसका color, order, taste कहीं आपकी dosage form को effect तो नहीं कर रहा है, mechanical properties में उसकी जो strength है कि यह इतना powerful होना चाहिए, कि वो transportation को और heat को किसी तरह से effect ना करे, biological properties में माइक्रोबिल कॉंटैमिनेशन नहीं कॉस करना चाहिए, किसी भी तरह से, it should be non-reactive, जो हमारा product है, हमारे product के लिए completely non-reactive होना चाहिए ना ही container reactive होना चाहिए, ना ही closer reactive होना चाहिए, economical value और कुछे cover points है कि जैसे जब हम उसमें से material निकालते है, medicine तो it should be the leakage proof, किसी भी तरह कि कोई leakage नहीं होना चाहिए, किसी भी तरह कि कोई loss of content नहीं होना चाहिए, transportation के time कि हमने pack 30 ml किया था, लेकिन जब हो ultimately customer तक पहुचा, तो उसमें volatile material था, वो evaporate होता गया, और वो 25 ml रहे गया तो उसको उसी तरह से hermatically sealed container में pack करो, तो इस तरह से different factors है that must be considered during the packaging of the content, now next topic is the how to select a container, कि अगर हमने कोई medicine select करनी है, अगर हम कोई dosage foam है, उस dosage foam के लिए हमने select करना है कि हमने किस तरह का container use करना है, तो वो किस किस चीज़ों के ओपर टिकर डिख रहे है, now next is how to select a container, container हमने select करना है, तो container किस किस चीज़ के ओपर depend रहेगा, first, it will depend on the physical state of dosage foam, second, it will depend on the root of administration, third, it will depend on the requirement of pressure, inside the container, fourth, it will depend on the sensitivity of the product, first, it will depend on the sensitivity of the product, and fifth, it will depend on the chemical, reactivity and cost और economical value of the product, तो यह पांच factors हैं, इनको one by one discuss करते हैं, first one is the physical state of the product, इसको थोड़ा सा मैं आपको समझाओंगी, पीछे जो अभी तक मैंने topic सारे cover की हैं, वो सारे के सारे topics इस topic के अंदर दुबारा से repeat होंगे, तो इसको आप इसली अपनी किसी बुक में से बढ़ सकते हैं, जसको आप इसको समझ लें topic को तो इसको जितना माची आप इसली इलेवल कर सकते हैं, physical state of the dosage room, अब किसी भी dosage room की क्या-क्या physical state हो सकती है, liquid, solid, semi-solid और gas, तो लिक्विड के लिए हम किस टाइक के containers यूज करेंगे, लिक्विड के लिए हम यूज कर सकते हैं, जैसे या ear or nose के लिए जो preparation है वो droppers, dropper containing bottles, वो यूज करेंगे, इसी तरह से जो semi-solid है, जैसे ointment है, based है, वो जो collapsible tubes हैं, या ointments या creams हैं, creams में आपने देखा होगा wide mouth bottles भी यूज हो सकती हैं, या tubes यूज होती हैं, जो gases हैं, gases में जैसे aerosol type containers होते हैं, जो pressure को tolerate कर सके उस तरह के containers, और जो fourth foam रहागी solid, solid foam के लिए जैसे tablets हैं, उसके लिए single-single strip packing भी हो सकती हैं, aluminium foil packing भी हो सकती हैं, glass containers भी हो सकते हैं, plastic bottles भी हो सकते हैं, sashes, pouch, कुछ भी हो सकते हैं, तो यह different करता है कि एक तो physical state आपके dosage foam की कैसी है, एदर वो solid है, liquid है, semi-solid है या gas है, इसी से दूसरा जो factor है हम यहां लेक कर सकते हैं कि requirement of the pressure inside the container, कि अगर जैसे हमारे container के अदर pressure की जरूरत है, suppose अगर मैं यहां एक ही तरह के dosage foam आती है, इसमें जैसे जो aerosols हैं, कि aerosols में अगर हमें dosage foam की जरूरत पढ़ रही है, तो aerosols अगर जैसे aerosols के अंदर हमें pressure की जरूरत पढ़ रही है, तो aerosols दो आप देखिये, जो perfumes हैं या जो sprays होती हैं, वो mostly aluminium containing या metal containing जो है, containers हैं, उनके अंदर packing होती है, या फिर बहुत ही hard glass containers हैं, वो use किया जाती हैं, क्योंकि उसके अंदर हमने gases की वज़े से, gases foam की वज़े से, या vapors की वज़े से, pressure create होता है, और उसके वज़े से, जो breakage के chances हैं, वो minimum हो जाएंगे, lows के chances हैं, वो minimum हो जाएंगे, तीसरा जो point है इसके अंदर, that is sensitivity of the product, मैंने आपको पहले भी बताया कि, सारे के सारे topics जो मैंने पहले करवाया है, वो इस topic के अंदर cover हो गए है, sensitivity of product के अंदर क्या है, कि जो अगर आपका product, moisture sensitive है, तो hermatically safe container, oxygen या carbon dioxide sensitive है, तो air tight container, microbial contamination के चांद से जादा है, तो well closed container, light sensitive है, तो amber colored water या child resistant container, तो उसे हिसाब से हम अपने container का sensitivity के हिसाब से अपने product का container है, वो select कर सकते हैं, next factor is root of administration, कि आपने उपनी जो dosage foam है, किस रूट से देखे हैं, suppose अगर हमने ear nose, के through देनी है, तो dropper bottles यूज़ करेंगे, अगर हमने simple tablets है, capsules के foam में, oral dosage foams लेनी है, oral liquid भी हो सकती है, तो उसके लिए, plastic या glass bottles होंगी, या solid है, तो उनके लिए, aluminium foil packing, pouch, chashay, कुछ भी use हो सकता है, या internal, जो parental preparations है, उनके injectables है, उनके लिए vial, ampules, या thermoplastic bags होते हैं, जिनके अंदर fluids होते हैं, dexto solution, या sodium chloride solution, उस तरह की packing होगी, chemical reactivity और post, chemical reactivity है, सबसे जो main factor है, कि किसी भी medicine को pack करते हैं, उसकी chemical reactivity हमें जरूर थ्यान में रखनी होगी, कि जो हम उसके लिए container use कर रहे हैं, कहीं वो container के साथ react तो नहीं करेंगी, क्योंकि जो main problem आती है, वो आती है, plastic containers और metal containers में, उनके अंदर leaching होती है, leaching की वज़े से क्या होता है, कुछ ही एक उसमें contamination, कुछ ही एक उसमें chemicals release होते हैं, जो हमारी preparation को खराब करते हैं, इसलिए जो chemical reactivity और economical value हैं, यह चीज़े हमें उसके अंदर consider के भी पड़ेगी, तो यह 5 factors नहीं, जिसके तो हम यह find out कर सकते हैं, कि हमें अपने container, अपने product के लिए, किस तरह का container और कौन-कौन से चीज़ों को ध्यान में रखें, हमें कैसे suitable container उसके अदर select कर सकते हैं, तो next topic है जो, next topic में हम पढ़ेंगे कि हम किस type का material यूज़ कर सकते हैं, material में जिसे glass material हो गया, plastic material हो गया, वैसे तो glass, plastic या paper bag हम यूज़ करते हैं, या cardboard boxes भी यूज़ करते हैं, लेकिन जो most commonly इसमें glass और plastic containers यूज़ किया जाते हैं, वो हम next lecture के अंदर continue.